रेहें दोस्तों दोस्तों इस समय इंडिया की केरेंसी है वो डालर की अपेच्छा करत लगातार घट रही है जिसकी वज़े से पूरी इंडिया में राजनीत का एक बिसर बन गया है ये डालर आखिर dollar इतना जादा मजबूत कैसे हो रहा है और इंडिया की currency इतना जादा कमजोर कैसे हो रही है तो यहाँ पर आज मैं आप लोग को एक list दिखाने वाला हूँ कि पिछले एक साल के अंदर dollar कितना जादा मजबूत हुआ है और दुनिया की केरेंसी कितनी जादा कमजोर हुई है सिर्फ भारत के उपर ही ऐसा असर नहीं पड़ा बलकि दुनिया के जादा तर देशों के उपर ऐसा असर पड़ा दुनिया की जादा तर देशों की केरेंसी कमजोर हुई है डालर मजबूत हुआ है कुछ गिने चुने देश ऐसे भी हैं जिनकी करेंसी डालर से भी ज़्यादा मजबूत हुई है तो आज की इस वीडियो में आप लोग को लिष्ट दिखाने वाला हूँ और बताने वाला हूँ कि कितने परशन कौन सी करेंसी मजबूत और कितने percent कौन सी currency कमजोर हुई है बस वीडियो के last तक आप बने रहे है तो आप हमारी स्क्रीन पर एक list देख सकते हो इस पर एक index की ये जो list है इसमें साफ साफ सारे देशों की currency को दिखाया गया है जो दुनिया की मजबूत मजबूत देशों की currency है उनको दिखाया गया है और बताया गया है कि कौन से देश की currency कितना ज़्यादा मजबूत और कितना ज़्यादा कमजोर हुई है दुनिया में सिर्फ दो ही देश ऐसे हैं पहला रसिया जिसकी currency रूबर डॉलर से 13% मजबूत हुई है और दूसरा है ब्राजिल ब्राजिल की currency भी डॉलर से 6% मजबूत हुई है लेकिन दोस्तों उसके बाद आप नीचे लिष्ट में देख सकते हो दुनिया के जो टॉप देश हैं उनकी currency दिखाई गई है और उनकी currency किस प्रकार कमजोर हुई है डालर किया पेच्छा करत आप स्विजर लेंड की देख सकते हो 8.8%, इंडोनेसिया की 9.7%, इंडिया की भी 9.8%, कनाडा की भी 9.8%, चाइना की 13%, जहां दोस्तों चाइना की 13% currency डॉलर की अपेच्छा करत कमजोर हुई है लेकिन जरा से आप सबसे नीचे लिश्ट पर गौर कीजिए जो दो देश हैं वो हैं पाकिस्तान और तुरकी पाकिस्तान की जो currency है ये 31% पर तुरकी की जो currency है वो 93% डॉलर की अपेच्छा करत कमजोर हुई है लेकिन दोस्तों यहाँ पर भारत में सिर्फ राजनीत का मुद्दा बना दिया जाता है अगर आप पूरे वर्ड की currency को देखे तो डॉलर की अपेच्छा करत ये कमजोर हो रही है अब मुझे नहीं पता है कि डॉलर किस वज़े से मजबूत हो रहा है लेकिन दोस्तों यहा पर अगर आप सही तरीके से देखेंगे तो सारा को समझ में आ जाएगा इसी प्रकार की इंटरिस्टिंग वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकन पर प्रस कर सके हो ताकि मेरी वीडियो आप तक सबसे पहुंच सके तो दोस्तों चलते हैं मिलते हैं अगली वीडियो में जै हिंद जै भारत